जय महाकाल। आज की इस वीडियो में गुरुजी ने जो उपाय बताए हैं वो उन लोगों के लिए हैं जिनकी बहुत सी परेशानियाँ हैं, वो समाप्त नहीं हो पा रही हैं। चाहे कोई सी परेशानी हो, कोई समस्या हो, चाहे वो बीमारी से लेकर हो, धन को लेकर हो, कारोबार को लेकर हो, वो समाप्त नहीं हो पा रही है तो उस परेशानी को समाप्त करने के लिए गुरुजी ने विशेष उपाय बताया है। इस उपाय को आप बृहस्पतिवार, सोमवार, अमावस्या, शिवरात्रि और प्रदोष इन दिनों में कर सकते हैं। इस उपाय में आपको क्या करना है, आपको लेना है एक लोटा जल। एक लोटा जल ले लेना है अपने किचन से, जहाँ पीने का पानी रखते हैं। जल ले लिया आपने। उसके बाद आपको एक बेलपत्री ले ली है। बेलपत्री बिल्कुल साफ़ सुथरी हो, कटी फटी बेलपत्र ना हो। उस बेलपत्र को आपको उसी जल में डाल लेना है और एक दीपक आपको तैयार करना है आटे का। इस उपाय में गुरुजी ने जोर देकर यही कहा है कि इस उपाय में आपको आटे का दीपक ही तैयार करना है और इसमें आपको गोल बत्ती डालनी है और गाय माता का घी। तो आपको एक लोटा जल ले लेना है, उसमें आपको एक बेलपत्ती डालनी है और आपको एक आटे का दीपक तैयार करना है गोल बत्ती का। अब आपको क्या करना है इस उपाय में, जो आपने एक लोटा जल लिया है उसमें वो बेलपत्री डाली है, उसे आपको दोनों हाथों पर रखना है, यानी दोनों हाथ की हथेलियों पर आपको वो जल रख लेना है और उसके बाद पूरे घर में आपको घूमना है। पूरे घर में आपको घूम लेना है उसी लोटे को लेकर, उसी लोटे को लेकर घूमना है। मन ही मन आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए जब आप पूरे घर में घूम लें उस लोटे को लेकर, फिर जहाँ आप पीने का पानी रखते हैं, ध्यान रखिए जहाँ पीने का पानी रखते हैं, चाहे वो आरओ का स्थान हो आपके यहाँ, बाल्टी कहीं रखते हैं या मटका जो भी है, वहाँ आपको ये जल वहीं पास में रख देना है और वो दीपक प्रज्वलित कर देना है जो आटे का आपने तैयार किया है उसी पानी के स्थान पर। गुरुजी ने यह भी कहा है कि यदि आप पानी के स्थान पर नहीं रख सकते तो आप पूजा घर में भी वो लोटा लाकर रख सकते हैं और वहीं पास में आपको दीपक प्रज्वलित कर देना है। और ये दीपक जब तक प्रज्वलित रहे, ध्यान रखिए दीपक जब तक प्रज्वलित रहे तब तक आपको कुछ नहीं करना है, चाहे एक घंटा, दो घंटे, तीन घंटे, जब तक भी वो दीपक प्रज्वलित रहे आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, वो लोटा जब दीपक दीपक जलना बंद हो जाए, दीपक ठंडा हो जाए, तो उसके बाद आपको क्या करना है, वो लोटा उठाना है जिसमें आपने बेलपत्र डाली है और उस बेलपत्र उस वो जल को लेकर आपको पीपल के वृक्ष के पास जाना है और वहाँ जाकर वो जल आपको पिपलेश्वर महादेव के नाम का स्मरण करते हुए पीपल के वृक्ष की जड़ में आपको चढ़ा देना है धीरे धीरे करके, और वहीं खड़े होकर आपको प्रार्थना करनी है, आपकी जो भी समस्या है उसके लिए आपको प्रार्थना करनी है।
तो गुरुजी ने ये उपाय बताया है कुछ विशेष दिनों में और कुछ विशेष तिथियों में। जैसे हमने आपको बताया था, बृहस्पतिवार के दिन आप ये उपाय कर सकते हैं, सोमवार के दिन आप ये उपाय कर सकते हैं, अमावस्या के दिन ये उपाय कर सकते हैं, शिवरात्रि और प्रदोष के दिन आपको ये उपाय करना है। मासिक जो शिवरात्रि पड़ती है उनमें इन पाँच दिनों में आप ये उपाय कर सकते हैं। बहुत खास उपाय यदि आप करते हैं तो देखिएगा धीरे धीरे आपकी जो समस्या है वो समाप्त होने लगेंगी। एक गुरुजी ने और उपाय बताया है, वो भी है किसी इच्छा की पूर्ति के लिए। कोई इच्छा है वो आपकी पूरी नहीं हो रही है, कोई मनोकामना आपकी पूरी नहीं हो पा रही है, तो इस उपाय को अवश्य करें। ये उपाय बृहस्पतिवार के दिन करना है, ध्यान रखिए इस उपाय को और किसी दिन नहीं करना, सिर्फ बृहस्पतिवार के दिन ही करना है। इस उपाय में अब आपको क्या करना है, आपको ले, एक लोटा जल ले लेना है। जल हमेशा की तरह आपको अपने किचन से ही लेना है, जहाँ पीने का पानी रखते हैं वहाँ से आपको जल ले लेना है। और उसके बाद आपको इकतालीस, ध्यान रखिए इकतालीस यानी फोर्टी वन आपको चने की दाल ले लेनी है। चने की दाल जो होती है हमेशा देखना आप बीच में से टुकड़ा होता है तो वो ही पूरी दाल मानी जाती है, उसे खंडित नहीं माना जाता। वो जो दाल होती है आधा आधा डिवाइड होता है तो वो पूरी दाल ही मानी जाती है। तो उस दाल को आपको इकतालीस दाने ले लेने हैं उस दाल के, और किसी पीले कपड़े में उसे छोटे से रुमाल में या पीला कोई कपड़ा छोटा सा ले लीजिए साफ़ सुथरा, उसमें आपको बांध लेनी है वो इकतालीस दाने दाल के। अब ये सब सामग्री लेकर आपको शिव मंदिर पहुंचना है। ये उपाय भी आप कभी भी कर सकते हैं, सुबह से लेकर शाम तक। वहाँ जाकर सबसे पहले आपको उत्तर दिशा की तरफ मुख कर कर खड़े होना है और अपनी मनोकामना बोलते हुए वो जो दाल आपने ली है, दाल की जो पोटली बनाई है चने की दाल की, उस पोटली को आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। जब आप शिवलिंग के ऊपर वो पोटली समर्पित करेंगे तो आपको बद्रीनाथ महादेव के नाम का स्मरण करना है। ध्यान रखिए, बद्रीनाथ महादेव के नाम का स्मरण करते हुए वो पोटली समर्पित कर देनी है शिवलिंग के ठीक ऊपर। और उसके बाद जो आप एक लोटा जल लेकर गए हैं उस जल को आपको शिवलिंग के ऊपर धीरे धीरे करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको चढ़ा देना है। और वहीं बैठकर थोड़ी देर आपको बाबा से प्रार्थना करनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, वो जो पोटली आपने शिवलिंग के ऊपर चढ़ाई थी उस पोटली को आपको उठा लाना है और मन ही मन भगवान से प्रार्थना करती रहनी कि आपकी जो भी मनोकामना है वो अवश्य पूरी हो जाए। अब पोटली उठाकर अपने घर लानी है, उसे आपको अपने मंदिर में रख देनी है या किसी भी सुरक्षित स्थान पर रख देनी है जिसे उसे कोई छुए ना। और वो पोटली आपको कितने दिन तक अपने घर में रखनी है, सात दिनों तक। ध्यान रखिए, वो पोटली आपको सात दिनों तक अपने घर में रखनी है। और उसके बाद वो पोटली उठाकर आपको किसी भी बहते हुए जल में प्रवाहित कर देनी है। गुरुजी ने कहा ये उपाय सात दिनों के अंदर आपकी जो भी मनोकामना होगी अवश्य पूरी होगी, तो इस उपाय को आप अवश्य कीजिएगा। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखिए।